या देवी सर्वभूतेषु माँ कात्यायनी रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। जय माता रानी। दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel vrat tyohar totke। मैं हूं आपके साथ रिमझिम शर्मा। दोस्तों, शारदीय नवरात्रि का छठा दिन, आज के दिन मां के कात्यायनी स्वरूप की विधि विधान से उपासना की जाती है। दोस्तों, राक्षस महिषासुर के आतंक को समाप्त करने के लिए देवी माता ने मां कात्यायनी का रूप धारण किया था। अगर आज के दिन विधि विधान से मां कात्यायनी की पूजा करते हैं तो आपकी कुंडली में गुरु ग्रह की स्थिति भी मजबूत होती है। तो आज इस वीडियो में जानेंगे माँ का प्रिय रंग कौन सा है, माँ को कौन से भोग अर्पित करने चाहिए, आज माँ के किन मंत्रों का जप करना चाहिए, माँ के प्रिय फूल क्या हैं, आज के दिन जो उपासक होते हैं उन्हें किस रंग के वस्त्र पहनकर माँ की उपासना करनी चाहिए। जो संपूर्ण पूजा विधि है माता कात्यायनी की वो मैं शेयर करूंगी और इसके साथ ही maa katyayani ki katha यहाँ पर आपको सुनने को मिलेगी। तो इन संपूर्ण जानकारियों के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, इसी प्रकार के सभी वीडियोस आपको हर रोज यहाँ पर प्राप्त हो रहे हैं, तो चैनल पर पहली बार अगर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। किसी भी अन्य तरह की जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में मुझसे कमेंट कर आप पूछ भी सकते हैं। दोस्तों, माता कात्यायनी, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि नौ स्वरूपों की अलग-अलग दिन हम पूजा करते हैं तो अलग-अलग शक्तियों की प्राप्ति हमें भी होती है। तो आज मां कात्यायनी की पूजा से हमें सफलता मिलती है, प्रसिद्धि का वरदान देती है माता। देखिए, जिस प्रकार से देवी ने असुरों से देवताओं की रक्षा की थी, माँ ने महिषासुर का वध किया था, उसके बाद शुंभ निशुंभ का भी माता ने वध किया था और साथ में ही दोस्तों यही नहीं, नौ ग्रहों को उनकी कैद से छुड़ाया था। तो समझ सकते हैं माँ की पूजा करना हमारे लिए भी कितना फलदायी है। दोस्तों, माता की पूजा का जो महत्व है वो मैं आपको बता दूं। देखिए, माता की पूजा करने से व्यक्ति को अपनी इंद्रियों को वश में करने की शक्ति प्राप्त हो जाती है। इनकी आराधना अगर गृहस्थ जीवन के लोग करते हैं तो उनका दाम्पत्य जीवन, गृहस्थ जीवन बहुत खुशहाल होता है। शादी विवाह की कामना से अगर माता की पूजा करते हैं तो शीघ्र शादी का योग बनता है। दोस्तों, माँ दुर्गा के छठवें रूप की पूजा से राहु और काल सर्प दोष से जुड़ी परेशानियां भी दूर हो जाती हैं। तो माँ की पूजा का ये महत्व है। दोस्तों, माता का अब स्वरूप कैसा है ये जान लेते हैं। देखिए, मां कात्यायनी का स्वरूप अत्यंत भव्य और दिव्य है। माता स्वर्ण के समान चमकीली हैं, इनकी चार भुजाएं हैं। दाईं तरफ का ऊपर वाला हाथ अभय मुद्रा में है तथा नीचे वाला हाथ वर मुद्रा में है। माँ के बाईं तरफ के ऊपर वाले हाथ में तलवार है और नीचे वाले हाथ में कमल का फूल सुशोभित है।
माँ कात्यायनी का वाहन सिंह है। दोस्तों, माता को पीला रंग प्रिय है, तो आज के दिन आप माता को पीले रंग का अगर वस्त्र अर्पित करते हैं, इससे माँ बहुत प्रसन्न होती है। आज माता की पूजा में लाल रंग के फूल अगर उन्हें देते हैं, गुलाब का फूल देते हैं, कमल का फूल अर्पित करते हैं, इससे माँ बहुत प्रसन्न होती है। दोस्तों, माँ कात्यायनी की पूजा में आज के दिन माता को अगर आप शहद का भोग अर्पित करते हैं, बहुत ज्यादा माता आप पर प्रसन्न होती है। क्योंकि आपने देखिए, अगर दुर्गा सप्तशती की किताब भी पढ़ी है तो वहां पर राक्षसों के महिषासुर शुंभ निशुंभ के वध के पहले जैसा वर्णन है कि माँ ने शहद का पान किया था। तो आज माँ को अगर आप शहद का भोग अर्पित करते हैं, इससे माँ बहुत प्रसन्न होती है। जो कुंवारी कन्याएं दाम्पत्य जीवन में जो खुशहाली चाहती हैं महिलाएं, उन सभी को माता को आज के दिन शहद का भोग जरूर अर्पित करना चाहिए। दोस्तों, अब माता की पूजा में साधक को कौन से रंग के वस्त्र पहनने चाहिए? तो देखिए, माँ की पूजा आराधना में आज के दिन माँ कात्यायनी की पूजा आराधना हम कर रहे हैं शारदीय नवरात्रों में 20 तारीख को, शुक्रवार का दिन है दोस्तों ये। और आज के दिन माता की पूजा आराधना में अगर आप लाल रंग के वस्त्र पहनते हैं, इससे माँ बहुत प्रसन्न होती है। आप गुलाबी रंग के वस्त्र भी आज की पूजा में पहनकर माँ की पूजा आराधना कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब माता का मंत्र जाने उससे पहले माँ की पूजा विधि किस प्रकार रखनी है ये जान लेते हैं। अन्य दिनों की तरह आज भी आपको सबसे पहले सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि क्रियाओं से निवृत्त होना है। साफ स्वच्छ कपड़े पहन ले, माँ दुर्गा की प्रतिमा को गंगा जल से शुद्ध करें जैसे हम रोजाना करते हैं। आज के दिन माता को कात्यायनी स्वरूप माँ को ध्यान में रखते हुए पीले वस्त्र अर्पित करें, पुष्प लाल अर्पित करें, माता को रोली कुमकुम लगाएं। जो भी श्रृंगार की वस्तुएं आज के दिन अर्पित करना चाहती हैं, खास तौर पर सुहागन महिलाएं, उन्हें जरूर अर्पित करना चाहिए। आज देवी को 5 प्रकार के फल और मिष्टान अर्पित करें। इसके साथ ही जैसे मैंने बताया, भोग में शहद का भोग माता को आज जरूर अर्पित करें। माता को सुगंधित पुष्प अगर आप अर्पित करते हैं, इससे प्रेम विवाह के योग बनते हैं, प्रेम संबंधी जो बाधाएं हैं वो दूर होती हैं। इसके बाद दोस्तों, प्रेम पूर्वक आपको श्री दुर्गा सप्तशती का पाठ करना चाहिए, माता की कथा पढ़ना या श्रवण करना चाहिए। माता के मंत्रों को जान लें, उसके बाद माँ की कथा भी आपके साथ में शेयर करूंगी। तो माँ का जैसे मैंने स्तुति जो प्रार्थना मंत्र है वो आपके साथ शेयर ही किया। या देवी सर्वभूतेषु मां कात्यायनी रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। तो इस मंत्र को आप जप सकते हैं 108 बार, या ओम देवी कात्यायनी नमः माता के इस मंत्र को आप जप सकते हैं, या माँ का जो ध्यान मंत्र है वो आप जप सकते हैं। चंद्रहासोज्ज्वलाकरा शार्दुल वरवाहना कात्यायनी शुभम दद्दाद देवी दानव घातिनी। तो इस मंत्र को, जो माँ का ध्यान मंत्र है, उसको भी आप 108 बार कम से कम पढ़ें। इसके बाद अपना पाठ करें। माँ कात्यायनी का स्रोत भी है, वो भी आपको मिल जाएगा किताब में। आप शोध का पाठ आज करें। अपनी दाम्पत्य जीवन में अगर खुशहाली चाहते हैं, माँ कात्यायनी का कवच पढ़ें। इसके बाद पूजा संपन्न करने के बाद माँ कात्यायनी की आरती आपको आज के दिन जरूर करनी चाहिए। माँ की कथा अब क्या है, जो पौराणिक कथा है वह भी आप जरूर सुने। कार्तिक गोत्र में विश्व प्रसिद्ध महर्षि कात्यायन ने भगवती परा अम्बा की उपासना की, कठिन तपस्या की। उनकी इच्छा थी कि उन्हें पुत्री प्राप्त हो। मां भगवती ने उनके घर में पुत्री के रूप में जन्म लिया, इसीलिए देवी कात्यायनी कहलाई। इनका गुण शोध कार्य है, इसलिए वैज्ञानिक युग में कात्यायनी माता का सर्वाधिक महत्व हो जाता है। इनकी कृपा से ही सारे कार्य पूरे हो जाते हैं। यह वैद्यनाथ नामक स्थान पर प्रकट होकर पूजी गई। माँ कात्यायनी अमोघ फलदायिनी है। भगवान कृष्ण को पति के रूप में पाने के लिए व्रज की गोपियों ने भी माता की ही पूजा की थी। यह पूजा कालिंदी यमुना के तट पर की गई थी, इसीलिए ब्रजमंडल की अधिष्ठात्री देवी के रूप में भी माँ कात्यायनी प्रतिष्ठित हैं। इनका स्वरूप भव्य और दिव्य है दोस्तों। तो माँ की यह कथा है जो संक्षिप्तता से मैंने यहाँ पर आपके साथ शेयर की है। उम्मीद करती हूँ माँ कात्यायनी पूजा विधि से जुड़ी हुई सभी जानकारियां अब आपको प्राप्त हो गई होगी। यह वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं, इस तरह की जानकारियां आपको भी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता रानी, हर हर महादेव।